सभी को नमस्कार। jal hi jivan hai, ये आपने कहावत तो सुनी है। अपने शरीर का 70% जो हिस्सा है वो जल का बना हुआ होता है। शरीर की प्रत्येक सेल को, प्रत्येक कोशिका को जल की आवश्यकता होती है, उसके बिना उसका जिंदा रहना पाना मुश्किल है। अब सवाल ये उठता है कि पानी कौन सा पीना चाहिए, पानी गर्म पानी पीना चाहिए या ठंडा? गर्म पानी पीने से सेहत को क्या लाभ मिलते हैं, कितनी मात्रा में गर्म पानी पीना चाहिए, कितने दिनों तक पीना चाहिए, गर्म पानी के और सेहत के क्या-क्या लाभ है? इन सब सवालों से भी बड़ा सवाल ये है, पानी क्यों पीना चाहिए, कहाँ आवश्यकता है पानी पीने की? ये सारी सारी जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूँ। ऐसी ही नित नई बेहतरीन जानकारी के लिए सारे नवगंतुकों से करबद्ध निवेदन कि आप भी हमारे फैमिलियर बन जाइए, इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मनुष्य की बॉडी का जो टेम्परेचर है वो 37 degree Celsius ही रहता है। वो बॉडी अपना आप में उसके सारे अंगों को काम पे लगाकर साझा का कार्रवाई करके 37 डिग्री का नियमित tapkram fix रहता है। उस दौरान अगर मान लो बाहर का tapkram 40 डिग्री है, 45 डिग्री है, भयंकर गर्मी पड़ रही है, शरीर के अंदर आपने पानी डाला वो 10 मान लेते हैं डिग्री सेल्सियस का ही है, तो टेम्परेचर में वेरिएशन हुआ, बॉडी का टेम्परेचर तो 37 डिग्री फिक्स सेल्सियस रहने वाला ही है। अब वो जो 10 डिग्री टेम्परेचर पानी ठंडा जो फ्रिज का आपने अत्यंत ठंडा है गर्मी के मौसम में बॉडी में डाला, तो उसको डाइजेशन करने के लिए बॉडी को अतिरिक्त फालतू बहुत सी एनर्जी वेस्ट करनी पड़ती है, नहीं तो यही एनर्जी आपकी सेहत को सेहतमंद बनाने के लिए बहुत बेहतरीन काम करती है। तो उस दौरान उसको डाइजेस्ट करने से पहले पानी को वापस 37 डिग्री के करीब लाना पड़ेगा, फिर डाइजेशन होगा। तो ये एक्स्ट्रा जो काम होता है ये सेहत के लिए नुकसानदेह, ये बीमारियां पैदा करता है। और यही अगर मान लो ऊर्जा का, इसी एनर्जी का, इसी एनर्जी का उपयोग करके शरीर के दुनिया भर की जो व्याधियां हैं, बीमारियां हैं, उसको जड़मूल से नष्ट करने के लिए गर्म पानी बेहतरीन काम करता है। वो आज मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। जापान के वैज्ञानिकों ने अपने अनुसंधान शोध में पाया कि अगर गर्म पानी सुबह खाली पेट 4 गिलास पी लेते हैं और पानी पीने के 45 मिनट बाद तक कुछ भी खान पान नहीं करते हैं तो शरीर में इतने बड़े परिवर्तन होंगे जो परिकल्पना से परे है। 3 दिन के भीतर कितनी भी पुरानी माइग्रेन की शिकायत हो, सर दर्द की शिकायत हो, वो ठीक हो जाती है। 10 दिन के भीतर भीतर नाक, कान और गले के अंदर अगर की समस्या है वो मिट जाती है, पेट विकार मिट जाते हैं, उदर रोग मिट जाते हैं, यूट्रस की जो समस्या मई माँ बहन बेटियों में होती है, यूट्रस की समस्या खत्म हो जाती है। इस अनुसंधान में यह भी मालूम पड़ा कि 15 दिन के भीतर अगर मान लो जिन माँ बहन बेटी को माहवारी की समय में ऊपर नीचे है, दिक्कतें आती है, वो 15 दिन में ही मिट जाती है। 30 दिनों के भीतर भीतर तो अगर किसी की बीपी का कंट्रोल नहीं है वो ठीक हो जाता है, हार्ट की डिजीज है वो ठीक हो जाती है, डायबिटीज पेशेंट है वो ठीक होने लग जाते हैं। शोध में यह भी मालूम पड़ा कि 4 महीने तक लगातार अगर खाली पेट ऐसे ही अगर गर्म पानी को पीते रहते हैं तो कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल हो जाता है, अस्थमे की शिकायत स्थायी रूप से छुट्टी हो जाती है। छह माह लगातार उपयोग करने से नसों की किसी भी हिस्से की अगर नस ब्लॉक है तो वो ठीक हो जाती है। नौ माह इसी गर्म पानी का सेवन करते हैं तो कैंसर ठीक हो जाता है, लकवे की बीमारी हो जाती है इस गर्म पानी से। ये तो आपकी जानकारी में है कि जिनको जोड़ों का दर्द है, कफ है, सर्दी है, जुकाम है, उनको तो भूल कर भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। अगर पीते हैं तो उनके लिए और ज़्यादा ये व्याधि बढ़ने वाली है। वहाँ गर्म पानी सेवन करना ही करना है। और आपका अगर वजन बढ़ने लग गया है और आप अगर मान लो दवा भी लेना नहीं चाहते हो तो ये गर्म पानी दवा के रूप से भी बहुत बड़ा काम करती है। नियमित सुबह खाली पेट अगर आप चार गिलास पानी पी लेते हैं और दिन भर में भी अगर आप गर्म पानी पीते हैं तो आप मान के चलिए दो से तीन किलो वजन आपका किसी हालत में कम हो जाएगा, मतलब हो जाएगा। इतना बेहतरीन रिजल्ट है इस गर्म पानी का। कई लोगों को ये दिक्कत आती है कि स्टार्टिंग में चार गिलास पानी नहीं पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तो आप पहले एक गिलास पानी गर्म करिए, उसको गुनगुना रहे, जब पीना शुरू करिए एक एक गिलास से शुरू कर दीजिए, फिर डेढ़ गिलास, फिर दो गिलास, ऐसे करते करते सुबह भूखे पेट चार गिलास तक पहुंचा दीजिए इस आदत को। लेकिन आप ये विशेष ध्यान रखना है कि पानी हमेशा उकड़ू बैठ कर ही पिए तो सबसे बढ़िया रिजल्ट रहेगा। और अगर मान लो किसी का वजन बहुत ज़्यादा है और वो उकड़ू नहीं बैठ सकते हैं तो उस दौरान उनके लिए कुर्सी वगैरह है उसके ऊपर बैठ के पिए, लेकिन बैठ कर ही पानी पीना है। अगर आप खड़े खड़े पानी पियोगे तो आप मान के चलना कि बुढ़ापे के अंदर किसी हालत में और बहुत जल्द आपको गैस की शिकायत होने ही वाली है, अर्थराइटिस की शिकायत होने ही वाली है। और आप पता कर लीजिए, पूछ लीजिए जिन जिनको ये शिकायत गैस की और अर्थराइटिस की शिकायत है, उन्होंने जीवन भर खड़े खड़े पानी पिया। अगर वो बैठ के पीते आज जो जिन्होंने बैठ के पिया, अगर उनको ये व्याधि है तो आप ये पता कर लो तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि बैठ के पानी पीने वालों के अर्थराइटिस की और गैस की शिकायत होती नहीं है, पेट विकार बहुत कम होंगे उनके। खाना खाने के एक घंटे बाद तक आपको पानी पीना ही नहीं है, एक घंटे के बाद में ही पानी पीना, आप स्पष्ट नियम बना दीजिए। साथ में आपको भोजन जो चबा चबा के तो खाते ही हो, लेकिन उसको लिक्विड बना दो, पूरा पूरा लिक्विड तरल बनाकर आप उसको निगलिए, फिर आप सेहत का राज देखिए और फिर आपको आपकी बीमारियां भागती हुई नजर आएगी। आप खून के अंदर सादा पानी या गर्म करके पानी मिलाओ, आपको मालूम है कि गर्म पानी है वो तुरंत घुल जाता है। ठीक वैसे ये ब्लड सर्कुलेशन बहुत बढ़िया हेल्प करता है। गर्म पानी आप जैसे ही पीते हो तो आपके ब्लड सर्कुलेशन के अंदर बहुत बेहतरीन मदद करता है। ये आसानी से गुलगुला के और इसमें इससे ही हेल्प करता है, जिससे आपकी खून के अंदर प्योरिटी भी ज़्यादा रहती है। सावधानी के तौर पे केवल ये ध्यान रखना है कि जिनको acidity की शिकायत है वो गुनगुना गर्म पानी न पिए और सादा पानी पी ले। और उसके लिए आप जो मिट्टी का बर्तन है उसके अंदर पानी पी ले या ताम्र पात्र है उसको उसमें आप पानी पीते रहें तो आपका acidity ठीक हो जाएगा, आपका कब्ज की शिकायत है वो भी ठीक हो जाएगी। गर्म पानी है जो आपके शरीर के अंदर जो विषैले तत्व उसको बाहर निकालने के लिए, डिटॉक्स करने के लिए बहुत बेहतरीन काम करता है ये गुनगुना पानी। इससे तुरंत आपकी बॉडी को टॉक्सिन्स बाहर निकालने के लिए मदद ज़बरदस्त मिलती है। इससे आपकी किडनी हेल्दी रहेगी, किडनी हेल्दी रहेगी तो आपके दूसरे ऑर्गन है वो बेहतरीन तौर पे काम करेंगे। इसके लिए गर्म पानी का तात्पर्य lukewarm water काम में लेना, आपको गुनगुना पानी काम में लेना है। जो समझदार लोग हैं, जो या बड़ी बड़ी हस्तियां, उनको आप पूछिए रूबरू तो उनको मालूम पड़ेगा उनकी सेहत का राज क्या है, उनके चेहरे की जो चमक है, उसकी जो आभा है, उसका कारण क्या है, उसकी त्वचा में निखार जबरदस्त क्यों है। उनका एक ही कारण है कि वो गर्म पानी का सेवन करते हैं। ये आपको मालूम पड़ जाएगा, एक रहस्य की बात है। इसलिए उनको कम उम्र के अंदर वो बूढ़ापे नज़र नज़र नहीं आता, उल्टा ज़्यादा उम्र होते हुए भी कम उम्र के लगते हैं क्योंकि वो गर्म पानी पीते हैं। आप जानते हो किसी भी घर के अंदर किसी को भी सर्दी जुकाम या अस्थमा वस्थमा की शिकायत है तो तुरंत उसके घर के अंदर ये बोलता रहे इसको गर्म पानी पी लो। अर्थात गर्म पानी का ये सबको मालूम है कि इन सारी की सारी व्याधियों में जबरदस्त दवा के रूप में काम करता है, तो गर्म पानी आप पीना शुरू कर दीजिए। नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र के लिए रामबाण के रूप में काम करता है ये गर्म पानी। आप उसका उपयोग करोगे जब 10-15 दिन के भीतर भीतर ही आपको मालूम पड़ने लग जाएगा। शरीर की त्वचा को हाइड्रेटेड रखने के लिए सबसे ज़्यादा पानी काम करता है और गर्म पानी काम लेते हो तो और ज़्यादा उसका रिजल्ट मिलने लग जाता है। आपकी त्वचा में ज़बरदस्त निखार रहेगा। अगर आपकी मृत सेल हो गई है त्वचा में तो वो बाहर निकल जाएगा। ये सारा का सारा काम करता है गर्म पानी। आपका मस्तिष्क बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन तौर पे काम करता है। आपके चेहरे के अंदर ज़बरदस्त चमक रहती है, फेयरनेस रहती है, सुस्ती नहीं आती है। इतना बेहतरीन काम करता है ये गर्म पानी। पानी कितना सेवन करना चाहिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। इस विषय को आप बारीकी से समझना। जो व्यक्ति रॉ भोजन अर्थात कच्चा भोजन खा रहे हैं, अर्थात फल फ्रूट खा रहे हैं, अंकुरित खा रहे हैं, और उसके अंदर जो जिनके अंदर लिक्विड है वो तरील तरलीय जो फल फ्रूट है सेवन कर रहे हैं, उनको केवल 2 से 3 गिलास पानी की आवश्यकता पड़ती है सर्दियों के मौसम में एक दिन की। गर्मी का मौसम है तो उसका दुगनी मात्रा कर लीजिए, बस बहुत हो जाता है उनके लिए पानी की मात्रा। लेकिन आप और हम तो भोजन पका के खाने वाले लोग हैं, तो अपने को पानी और भी ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है। तो सेहत खुरकी शरीर के हिसाब से अलग अलग आवश्यकता पड़ती है। मैं आपको बहुत बड़ा फॉर्मूला देने जा रहा हूँ, अगर इस फॉर्मूले को आप अपने शरीर पे अप्लाई कर लेते हो तो आपके जीवन में कोई बड़ी बीमारी शरीर में प्रविष्ट कर ही नहीं सकती है। इतनी मैं आपको गारंटी देता हूं, क्योंकि मैं ऐसे लोगों को जानता हूं जिन लोगों को मैंने ये दिया है या जो जिन लोग ये पहले से करते आ रहे हैं उनको कभी भी असाध्य बीमारी से ग्रसित हुए नहीं। इस फॉर्मूले का जिन्होंने उपयोग किया, पानी पीने का जो ये तरीका है वो सीखा। आपको मालूम है कि जो दोनों नथुने चलते हैं, कभी एक ज़्यादा चलता है कभी दूसरा ज़्यादा चलता है। बाएं को चंद्र नाड़ी बोलते हैं, दाएं को सूर्य नाड़ी बोलते हैं। तो ये दोनों जो स्वर है ये सर्वोदय ज्ञान कहलाता है। तो मैं आपको बेसिक जानकारी दे रहा हूँ कि जब चंद्र ज़्यादा चलता है, इसको आपको आइडेंटिटी के लिए क्या करना है कि आप अपने नथुनों के नीचे ऐसे चेक करो अंगूठा लगा के, तो आपको मालूम पड़ जाएगा हवा अगर तेज गति से बाएं में चल रही है तो बायां सुर चल रहा है आपका, दाहिने से चल रही है तो दाहिना सुर चल रहा है। 10-15 दिन आप इसमें थोड़ा सा अंगूठ लगा लगा के चेक करोगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा, फिर आपकी दक्षता इसमें हो जाएगी। फिर आप बिना अंगूठा नीचे लगाए केवल आप सांस ऊपर नीचे करोगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा इस समय आपका बायां चल रहा है या दाहिना स्वर चल रहा है। तो ये मालूम होने के बाद में आपको नियमित रूप से जब भी जीवन में पानी पीना है तो आप बाएं जो है चंद्र की जो नाड़ी है, चंद्र जो स्वर है, उसके अंदर पीना शुरू कर दीजिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, जीवन के अंदर कभी भी बीमार नहीं पड़ोगे, बड़ी बीमारी का ग्रसित हो ही नहीं सकते। तीन चार महीना इस ढंग से आप उपयोग करते हो, फिर तो जीवन भर करना ही है। आपकी इतनी स्वतः दक्षता हो जाएगी, जब आपको प्यास लगेगी तो बहुत तीव्र गति से आपका वो जो ये नथुना है वो तेज चलेगा, स्वर जो है तेज चलेगा, तो आपको खुद को मालूम पड़ने लग जाए, आपकी बॉडी आपको कहने लग जाएगी पानी की आवश्यकता है। उस समय बस लापरवाही मत करिए, बस पानी पी लीजिए जितना आपको आवश्यकता लगती है पी लीजिए। ये फॉर्मूला 100% पानी की परिपूर्ति का है, जो आपका शरीर जितना मांगता है उतना ही पानी आप उसको दोगे। इतना बेहतर बेहतरीन फॉर्मूला ये प्रैक्टिकल करके देख लेना, बहुत बेहतरीन रिजल्ट है इसके, अकट्टे रिजल्ट है, 100% रिजल्ट है इसके, बस करके देख लेना आप। आपने पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। अगर आप चाहते हो कि दूसरे भी इस जानकारी का लाभ प्राप्त करें और आप भलाई कमाना चाहते हो तो इस जानकारी को शेयर कर दीजिए, viral कर दीजिए, एक लाइक मेरे लिए।